Hello everyone, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी अपना किचन गार्डन अपडेट। इसमें मैं शेयर करूँगी कुछ सब्जियों के पौधे जो मैंने अपने किचन गार्डन में लगाए हैं। ये है मेरा बीन्स का पौधा और इसमें आप देख रहे हैं काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हुई है। इस सीज़न का ये बेस्ट प्लांट है और इसमें काफ़ी अच्छी बीन्स लगती है। इसलिए अगर आप भी किचन गार्डनिंग की शुरुआत करना चाहते हैं तो आप इस सीज़न में बीन्स को ग्रो कर सकते हैं। इस पौधे से आप कई बार हार्वेस्टिंग ले सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में इनमें बीन्स लगती है। हाइब्रिड सीड यूज़ करने से काफ़ी छोटे पौधे पर ही बीन्स लग जाती है। इसमें आप देख सकते हैं छोटी छोटी बीन्स लगी हुई है। नेक्स्ट प्लांट जो है वो है टमाटर का पौधा और इसमें आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा टमाटर लगे हुए हैं। टमाटर के प्लांट को आप स्टिक की हेल्प से सपोर्ट दे सकते हैं। इस बार किचन गार्डन में हमने अनियन को भी ग्रो किया है। कुछ दिन पहले हल्की बारिश हुई थी, इसकी वजह से इन सभी प्लांट में हल्की मिट्टी लग गई है। ये छोटे पौधे भिंडी के हैं, जिन्हें कि मैंने सीड के थ्रू ग्रो किया है और ये अभी साइज़ में काफ़ी ज़्यादा छोटे हैं और काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में ये मैंने इस बार लगाए हैं और इनकी ग्रोथ भी अच्छी चल रही है। भिंडी के पौधे को आप छोटे से छोटे कंटेनर में भी इजीली ग्रो कर इनकी छोटी पौध को आप नर्सरी वगैरह से भी परचेस कर सकते हैं, वहाँ पर भी ये आपको इजीली मिल जाएँगी। इन्हें एक बार ग्रो करने पर आपको काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में भिंडी मिल जाएँगी। प्लांट की अच्छी ग्रोथ के लिए आप इसमें काउडंग कंपोस्ट का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट जो मैं अपने किचन गार्डन का आपके साथ शेयर कर रही हूँ, वो है लेमन प्लांट। और ये नींबू का पौधा मेरा काफ़ी बड़ा हो गया है और इसमें इस टाइम छोटे छोटे नींबू लगे हुए हैं। काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग इस बार नींबू के प्लांट में हुई है और इसमें छोटे छोटे नींबू भी काफ़ी ज़्यादा लगे हुए हैं। इस तरह से आप भी अपने किचन गार्डन में कुछ मेन प्लांट्स को इंक्लूड कर सकते हैं, जो कि हार्डी भी होते हैं और साथ ही साथ काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में आपको फ्रूटिंग भी देते हैं। ये एक परमानेंट प्लांट है और हमेशा आप, आपके किचन गार्डन में बना रहेगा। नेक्स्ट प्लांट जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये है टमाटो की सीडलिंग्स। टमाटर की छोटे छोटे स्लाइसेस में कट करके मैंने इस तरह से ग्रो किया था और यहाँ पे 15 डेज़ हो चुके हैं और अब इनमें छोटे छोटे प्लांट्स आ गए हैं। ये काफ़ी छोटे हैं अभी, इसलिए मैंने इनको रिपोर्ट नहीं किया है। अभी इनमें हल्की हल्की ट्रू लीव्स आना भी शुरू हो गया है। अब कुछ दिनों बाद मैं इन्हें सेपरेट पॉट में ग्रो करूँगी, जिससे कि इनकी ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी होगी। पुदीना को आप अपने किचन गार्डन में ज़रूर इंक्लूड करें। ये एक मेडिसिनल प्लांट भी है और इसके काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हमारे लिए हैं और बेसिकली समर सीज़न में पुदीना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए अगर आप इसे किचन गार्डन में लगाएँगे तो इसमें बेसिकली वाटर का ध्यान रखना है और काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में इसमें वाटरिंग करनी है, जिससे कि इसकी लीव्स ड्राई ना हो और ये हमेशा ऐसा ग्रीन बना रहे।
ये छोटे छोटे प्लांट हैं शिमला मिर्च के, जिनको मैंने सीड के थ्रू ग्रो किया था और अभी इनमें ट्रू लीव्स आ गई हैं और काफ़ी अच्छी तरह से ये प्लांट अभी ग्रो कर रहे हैं। ये चार प्लांट को मैंने एक बड़े से पेंट के बकेट में ग्रो किया है और इसमें भी ये काफ़ी अच्छे से चलेंगे। इनके लिए कंपोस्टिंग में आप कावडंग का यूज़ कर सकते हैं और चाहें तो वर्मी कंपोस्ट को भी कंपोस्टिंग में यूज़ कर सकते हैं। ये दोनों ही आपके जो सब्जियों के पौधे हैं उनकी ग्रोथ के लिए अच्छे रहते हैं।